प्रहा टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बूक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना बोलें महिश्लामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स माहिम दरगा के ट्रस्ट के एक ट्रस्टी डॉक्टर मुदसर निशार लामबे पर एक महिशा ने बलतकार का आरोप लगाते हुए माहिम पुलिसी स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई है भारतिय दन सहिता की धारा 346, 328, 506 के तहित ये मामला दर्ज किया गया है डॉक्टर मुदसर निशार लामबे दरगा के ट्रस्टी के तास साथ राजवक्ष बोड के सदस्ट भी एक अस्थानिय महिला ने 25 दिन पहले यानि कि 7 दिसंबर को पुलिस में लिखे शिकायत की थी पुलिस ने च्छानवीन करने के बाद डॉक्टर लामबे के सिलाफ फाईयार दर्ज की है वहें महिला दोरा लगाए गए बलतकार के आरोपों को डॉक्टर मुदसर लामबे गलत और बेवुनियात बता रहे हैं फाईयार दर्ज होने के बाद दरगाह के मैनेजिंग ट्रिष्टी सोहेल खंडवानी के तरफ से भी बयान सामने आया है फाईयार के बारे में माहिम दरगाह ट्रिष्टी नियासी बोर्ट की सोमवार को एक एहम बैठक होगी जिसमें आगे की कारवाई की बात होगी इस होने वाली बैठक को भी इस नजर से देखा जा रहा है कि माहिम दरगाह ट्रश्ट की गरिमा और प्रतिष्ठा बनाये रखने के लिए डॉक्टर मुदस्टर निशार लांबे को बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है तुमाम खबरों को जानने के लिए लिखते रहें प्रहा टाइंगे